नमस्कार दोस्तों, मैं मनसा राम आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SM STUDY GURU पर। इस वीडियो को बनाने का सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्पज है कि अगर किसी भी तरीके से अगर आपके एक भी नंबर बढ़ जाते हैं और आप सिलेक्शन की कैटेगरी में आ जाते हैं तो इस ये मेरे लिए बहुत ही बड़ी बात होगी, क्योंकि कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है। एक एक प्रश्न यानी एक नंबर आपके लिए बहुत ही महंगा पड़ सकता है। तो ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है कि दूसरे के चक्कर में आप पड़ जाएँ और आपको लगे कि दूसरा ऑब्जेक्शन रेज कर दिया होगा। ऐसे करके जो है कई क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जिन पे जो है कोई भी ऑब्जेक्शन रेज नहीं हुआ होगा और आपके नंबर बढ़ सकते हैं। इसलिए यहाँ पे वैलिड proof के साथ हम बात करने वाले हैं। अगर आपको वैलिड proof नहीं मिल रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहां पे telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से उसको ज्वाइन करिए। वहां पे सारे वैलिड proof आपको जो है शेयर किए जा चुके हैं। उसके लिए आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है। सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है कि ऑब्जेक्शन रेज कर देना है। देखिए, जिन प्रश्नों पे मैक्सिमम कैंडिडेट ऑब्जेक्शन रेज करेंगे तो आयोग उस पर विचार करेगा और आयोग को अगर वैलिड proof लगता है तो उसमें सभी को नंबर मिल सकते हैं। देखिए, दो कंडीशन यहाँ पे होंगी कि आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया और उसका ऑप्शन जो है आंसर की में बदलता है तो आपको जो है नंबर मिल जाएंगे, लेकिन आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया है और उसका आंसर बदलता है तो वहां पे आपको नंबर नहीं मिल पाएंगे। तो ये भी आपको जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे कि जो क्वेश्चन गलत है आयोग के द्वारा जैसे गलत दिए गए हैं, उज्ज्वला की बात करें तो उज्ज्वला जो वहां पे योजना लिखी गई है उसमें स्पेलिंग मिस्टेक है, तो स्पेलिंग मिस्टेक के ये आयोग की गलती है, तो इसमें आयोग जो है सभी को नंबर देने वाला है। तो इसके लिए आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा। सारे क्वेश्चनों की बात करूंगा मैं, यहाँ पे दसों प्रश्नों को लेकर आया हूं और सभी के वैलिड proof भी बताने वाला हूं, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। हम लगातार आपके साथ जुड़े हुए हैं। कई जो है महापुरुष हैं जो नीचे कमेंट बॉक्स में ऐसी ऐसी बातें लिखते हैं कि उनको लगता है कि बहुत बड़े ज्ञानी हैं, तो ज्ञानी ज़्यादा बनने की ज़रूरत नहीं है। अगर ज्ञानी आप इतने होते तो आपको कमेंट करने की कोई ज़रूरत ना होती, आप जो है उस कैटेगरी में होते जहां पे सिलेक्शन अब तक आपका हो चुका होता। तो यहां पे बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, हम लगातार आपके साथ जुड़े हुए हैं। कई कैंडिडेट तो इसलिए सिर्फ परेशान हैं कि यहाँ पे इतने क्वेश्चन जो है आयोग के द्वारा गलत दिए गए हैं तो आयोग बिल्कुल भी नहीं मानने वाला है, ऐसी वो अफवाहें फैला रहे हैं। तो बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अभी 10 अप्रैल को एक पेपर हुआ था, उसमें टोटल 12 क्वेश्चनों पे सभी कैंडिडेट को बराबर बराबर नंबर दिए गए, तो आपको बिल्कुल यहाँ पे परेशान होने की आवश्यकता नहीं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 10 प्रश्नों की हम बात कर रहे हैं। अगर आयोग को लगता है कि ये जो वैलिड सोर्स भेजे जा रहे हैं कैंडिडेट के द्वारा ये सही हैं, तो उन पे बिल्कुल वो एक्शन लेगा और सभी को भी मार्क्स यहाँ पे मिल सकते हैं। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला है, इस क्वेश्चन में मैक्सिमम कैंडिडेट को डाउट है सिर्फ और सिर्फ ये दूसरे ऑप्शन विंध्याचल पर्वत पर घने जंगल हैं। तो इसमें कंडीशन क्या है कि जो कैंडिडेट, जिन कैंडिडेट ने जो है फोर्थ ऑप्शन लगाया है, यानी कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सब जो है गलत हैं, तो उनको जो है लग रहा है कि ये हटना नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम कैंडिडेट ने जो है यहाँ पे पहला, तीसरा और चौथा भी ऑप्शन लगाया है। और आपके कंफ्यूजन का कारण सिर्फ और सिर्फ ये है, मैं दिखा देता हूँ उसका कारण भी।
ये स्क्रीनशॉट दिखाने का मेरा कोई भी गलत इंटेंशन नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बहुत बड़ा चैनल है और यहाँ पे जो है ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा जो है इन्होंने आंसर बताया है। उससे भी बड़ा एक चैनल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। देखिए मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, सब लोग अच्छा पढ़ा रहे हैं, सब लोग अपनी जो है ज्ञान के अनुसार जितना ज्ञान है उसी हिसाब से आंसर सभी लोग बताए हैं। यहाँ पे जो है ये सर हैं तो ये इन्होंने बताया है कि पहला, तीसरा और चौथा होगा। तो देखिए सबका अलग-अलग मानना हो सकता है, इन चेहरों से आप अच्छे से परिचित भी होंगे, इसीलिए मैक्सिमम कैंडिडेट को यहाँ पे आशंका हो रही है कि जो है एक चैनल बता रहा है कि ये आंसर सही होगा, एक चैनल बता रहा है ये आंसर सही होगा। तो देखिए कोई भी जो है आयोग से बड़ा नहीं है, आयोग को जो मानना होगा वही मानेगा। अब यहाँ पे हम वैलिड proof की बात करें तो यहाँ पे हम दिखा देते हैं आपको। ये सेम प्रश्न यहाँ पे आप देख सकते हैं, विंध्याचल पर्वत पर घने जंगल हैं और ये 22 मार्च 2022 को ये पेपर हुआ था, यूपी पीएससीएस ने करवाया था, पॉलिटेक्निक लेक्चरर इलेक्ट्रॉनिक्स का। अगर इसका आपको proof चाहिए तो आप जो है telegram पर जाइएगा, वहां पे आपको ये मिल जाएगा पेपर। तो ये पेपर मेरे पास मेल भी आ चुका है, मैंने जो है शेयर कर दिया है, आप उस पर वहां पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे question same to same question देखने को मिला कि क्वेश्चन पेपर 1 सीरीज ए प्रश्न के संख्या 11, प्रश्न संख्या जो 11 है उसमें ऑप्शन बी लिखा गया है कि विंध्याचल पर्वत पर अनेक वनस्पतियां पाई जाती हैं, ये जो है शुद्ध माना गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रश्न पे जो है हो सकता है कि किसी को जो है किसी के नंबर कट रहे हों तो वो जो है ऑब्जेक्शन ना कर रहा हो, लेकिन इस प्रश्न पे जो है आयोग क्या करेगा, ये आयोग पे डिपेंड करेगा। तो इस प्रश्न पे आप लोगों को ऑब्जेक्शन रेज कर देना है। हो सकता है कि बी ऑप्शन भी सही मान लिया जाए आयोग के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न की अगर यहाँ पे बात करें तो ये प्रश्न निकल के आ रहा है, हिंदी का है कि हरिमोहन को रुपए देता है। इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है कई कैंडिडेट को कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन का कारण मैं फिर दिखा देता हूँ कि ये बड़े-बड़े जो यूट्यूब चैनल हैं यही सिर्फ और सिर्फ आपको कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहे हैं। जो ऑथेंटिक बुक हैं वो बिल्कुल भी कंफ्यूज करने की कोशिश नहीं कर रही हैं। वहाँ पर जो है अगर हम बात करें पृथ्वीनाथ पांडे की तो वहाँ पे भी जो है लिखा गया है संप्रदान कारक, लेकिन आप लोग जो है भ्रम में हैं कि कर्म कारक भी हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ इस कारण से हम दिखा देते हैं आपको। तो इस प्रश्न पे भी जो है आशंका बनाई जा रही है कि इसमें जो है ऑप्शन चेंज हो सकता है। हो सकता है इस क्वेश्चन को जो है इसमें कॉमन नंबर दे दिया है क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है, कई किताबें अलग-अलग लिख रही हैं। इसमें जो है कई लोग कह रहे हैं कि कर्म कारक होगा, कई लोग कह रहे हैं संप्रदान कारक होगा, कोई कह रहा है कि जो है वस्तु पूर्णतः दे दी जाती है तब संप्रदान कारक होता है, लेकिन किसी के पास वैलिड proof नहीं है कि वो कर्म कारक जो है प्रस्तुत कर पाए। सिर्फ और सिर्फ परिभाषा के आधार पर आप प्रस्तुत कर रहे हैं। ये आयोग पर डिपेंड करेगा कि वो माने या फिर ना माने। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे चौथा नंबर देखने को मिल रहा है। इसमें भी कैंडिडेट को जो है कई आशंकाएं हो रही हैं क्योंकि उन्होंने गाइड पढ़ ली है, चाहे वो घटना चक्र की हो, घटना चक्र की उन्होंने मार्गदर्शिका पढ़ी है, तो उसमें जो है यहाँ पे गुलाबी भी दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे बी ऑप्शन जो आयोग के द्वारा दिया गया है यही जो है हो सकता है कि आयोग जो है इसमें चेंज करे, लेकिन यहाँ पे किसी के पास जो है वैलिड सोर्स नहीं है जो ऑथेंटिक बुक लिखती हैं, जैसे हरदेव बाहरी है, पृथ्वीनाथ पांडे है, ये सब बुक जो है कभी भी जो है ये सब नहीं बता रही हैं। अगर किसी को वैलिड proof मिला हो तो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएगा। इस पे भी जो है आयोग हो सकता है कॉमन नंबर दे दे या फिर इसको डिलीट भी कर सकता है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये क्वेश्चन है कि जीवनपति, जीवनपति का जो है समानार्थी पूछा गया था। तो ये क्वेश्चन तो यहाँ पे हो सकता है कि इसमें कॉमन नंबर मिल जाए, क्योंकि यहाँ पे कई जो है बुकें मिल रही हैं जिसमें पति भी जो है मिला है, ऐसा जो है कई कैंडिडेट जो है शेयर भी किए हैं। लेकिन हो सकता है कि इस पे जो है यमराज ही मान लिया जाए और यमराज जिन्होंने आंसर लगाया है उनको जो है नंबर दे दिया जाए और जिन्होंने पति लगाया है उनके आंसर यहाँ पे कट हो सकते हैं, और हो सकता है इस प्रश्न को रिमूव कर दिया जाए, सभी को फुल मार्क्स भी मिल सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये मैथ का क्वेश्चन है, इस पे भी जो है कई लोग आशंका जता रहे हैं। यहाँ पे बंद आकृति जो है आयोग के द्वारा दिया गया है, लेकिन लोगों का कहना है कि यहाँ पे आयत होगा, वो जो है proof क्या प्रस्तुत कर रहे हैं उसको भी हम दिखा देते हैं। अगर आपको लगता है कि इस प्रश्न को जो है आंसर बदला जा सकता है तो आप ऑब्जेक्शन जरूर रेज करिएगा। यहाँ पे हम proof इसका दिखा देते हैं आपको एक बार। ये proof देख सकते हैं, यहाँ पे एनसीईआरटी का जो है ये proof है और इसको आयोग को मानना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो अंतराल लिखा गया है इसमें जो है आयत चित्र को जो है आंसर माना जा रहा है, तो इसका भी आंसर जो है बदल सकता है। इस पे भी जो है किसी को डाउट हो रहा है तो आप जो है ऑब्जेक्शन जरूर रेज करिएगा। ये एनसीईआरटी का जो है proof है और इसको भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे हो सकता है इस क्वेश्चन को आयोग को डिलीट करना पड़े, इस पे सभी को फुल मार्क्स मिल जाएं। इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, देखिए ये सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के द्वारा भेजे गए क्वेश्चन हैं, इसमें मेरा कोई वो नहीं है कि मैं आंसर बदल सकता हूं, ये मेरे बस की बात नहीं है। देखिए यहाँ पे ये भी क्वेश्चन है महात्मा गांधी वाला ये सत्याग्रह है, इसमें भी कई लोगों को कन्फ्यूजन आ रहा है कि यहाँ पे दांडी जो है आंसर सही होगा। अगर उनको लगता है कि कोई उनके पास वैलिड proof है तो वो बिल्कुल यहाँ पे ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। देखिए ग्रुप में कई जो है कैंडिडेट विपिन चंद्रा की बुक का जो है स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं। अगर उनको लगता है कि वैलिड proof यहाँ पे उसमें सही सही लिखा है तो आप ऑब्जेक्शन जरूर रेज करिएगा। हो सकता है इस प्रश्न को भी जो है डिलीट करना पड़े और सभी को फुल मार्क्स मिल जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निकल के आ रहा है कि सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है जो उत्तर प्रदेश से होकर गुजरता है। तो इसमें जो है कई कैंडिडेट बता रहे हैं कि जो है यहाँ पे एन एच टू सही है, लेकिन यहाँ पे आपको देखना चाहिए कि यहाँ पे इनमें से कोई नहीं भी ऑप्शन में लिखा गया है। अगर वो नए डेटा को मानता है तो यहाँ पे N H nineteen, N H nineteen इसका हो जाएगा। तो इसको भी जो है आयोग को हो सकता है सभी को यहाँ पे फुल मार्क्स देने पड़े जिन्होंने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है। तो इसको भी आप लोग जो है ऑब्जेक्शन की कैटेगरी में रख सकते हैं और ऑब्जेक्शन जरूर रेज करिएगा। देखिए एक भी नंबर अगर आपका बढ़ता है तो आपके सिलेक्शन होने के चांस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। अगर वैलिड proof चाहिए तो आप जो है telegram से वहाँ पे ले सकते हैं, कई बार मैंने शेयर किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निकल के आ रहा है कि उत्तर प्रदेश भारतीय संघ में कितने राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। देखिए जिन्होंने आठ मारा है वो वीडियो को अभी डिसलाइक कर देंगे कि जो है हमने आठ मारा है, सर जो है नौ बता रहे हैं। देखिए मैं एक कुछ नहीं बता रहा हूँ, ये अलग अलग सोर्स बता रहे हैं। भारत सरकार की जो वेबसाइट्स हैं और जहाँ पे भी क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कई बार जो है एग्जामों में भी पूछा जा चुका है, उसमें जो है आयोग ने आयोग ने खुद ही एक पेपर करवाया था, उसमें जो है यहाँ पे नौ माना था, लेकिन अब जो है वो आठ मान रहा है। तो हो सकता है इस क्वेश्चन को भी जो है सभी के सभी को नंबर दे दिए जाएं, तो इस क्वेश्चन पे भी आप लोगों को ऑब्जेक्शन रेज कर देना है जिनका क्वेश्चन गलत हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ये उज्ज्वला योजना वाला क्वेश्चन है। इसमें जो है आयोग ने बता दिया है कि हम इंग्लिश वर्जन को ही सही मानते हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है और ये भारत सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप इसका सोर्स जो है प्रस्तुत कर सकते हैं। इस पे जो है कॉमन नंबर दिए जाएंगे, ये क्वेश्चन ही रिमूव किया जाएगा क्योंकि ये आयोग की गलती है। तो इसमें जो है किसी को घबराने की आवश्यकता नहीं है, आप लोग ऑब्जेक्शन रेज करिएगा, आप लोगों को सबको जो है फुल मार्क्स यहाँ पे दे दिए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये फोटोवोल्टिक सिंचाई पंप वाला क्वेश्चन है और इसमें जो है सब्सिडी की बात की गई है, तो यहाँ पे 30 परसेंट जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे भी दिखा रहा है और मैंने कई बार जो है इसका वैलिड proof भी शेयर किया है और कई कैंडिडेट ने जो है अब तक ऑब्जेक्शन रेज कर दिया है। देखिए मैक्सिमम ऑब्जेक्शन रेज करने की कोशिश करिए जिससे कि आयोग जो है क्वेश्चन पे विचार जरूर करे। तो इसका भी वैलिड सोर्स आप लोग देख सकते हैं और पूरा जो है ये क्वेश्चन भी जो है यहाँ पे 30 परसेंट या फिर इनमें से कोई नहीं या फिर इसके कॉमन नंबर सभी को दे दिए जाएंगे, ये आयोग को मानना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें, क्वेश्चन है यहाँ पे कन्या विद्याधन से रिलेटेड है, यहाँ पे हाई स्कूल कर दिया गया है, तो कई कैंडिडेट के मन में डाउट आ रहा है और उनको वैलिड सोर्स भी मिल गया है। अगर उनको लगता है कि ये क्वेश्चन भी जो है ऑब्जेक्शन रेज करना चाहिए तो बिल्कुल आप ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। आंसर आयोग ने तीस हज़ार माना है, जबकि कई कैंडिडेट का जो है मानना है कि दस हज़ार या पंद्रह हज़ार भी हो सकता है। इसका भी जो है वैलिड सोर्स कई लोग जो है प्रूफ करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपको लगता है तो आप बिल्कुल ऑब्जेक्शन रेज करिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करें तो टोटल यहाँ पे 10 प्रश्न मैंने बता दिए हैं कि इन 10 प्रश्नों पे जो है मैक्सिमम कैंडिडेट ने जो है ऑब्जेक्शन रेज किया है। अगर लगता है कि आपको भी एक दो नंबर का फायदा यहाँ पे हो सकता है तो बिल्कुल फायदा उठाइएगा। और कट ऑफ का वीडियो जो है दिया जा चुका है, same to same cut off जाने वाली है, आप उसको जरूर देख लीजिएगा। बाकी अगर किसी भी क्वेश्चन पे आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, उसका हम पूर्ण निदान करने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है ये सब कुछ करने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.